एकदम भंडारे जैसी हलवाई स्टाइल चटपटी खट्टी मीठी kaddu ki sabzi आज हम बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही झटपट से बनकर तैयार हो जाती है और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका shyam rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। kaddu ki sabzi बनाने के लिए मैंने यहाँ 500 ग्राम कद्दू लिया है। कद्दू को अच्छे से धोकर बड़े-बड़े पीसेज में काट लिया है। मैंने छिलके के साथ काटा है, एकदम पतला छिलका है। आप चाहें तो इसका छिलका हटा सकते हो। kaddu ki sabzi बनाने के लिए हमेशा हल्के पीले रंग वाले कद्दू का इस्तेमाल कीजिएगा। अब हम एक कढ़ाई में 3 टेबलस्पून सरसों का तेल लेंगे। सरसों के तेल में बनाइएगा, टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो तेल हमारा गर्म होता है तब तक मैं बताती हूँ। मैंने यहाँ पर एक छोटा चम्मच सौंफ, आधा छोटा चम्मच जीरा, वन फोर्थ छोटा चम्मच मेथी दाना, वन फोर्थ छोटा चम्मच कलौंजी और वन फोर्थ छोटा चम्मच सरसों लिया है। तेल को हाई फ्लेम पर अच्छे से धुआं आने तक हमने गरम कर लिया है। धुआं उठने लगा है। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और जब तेल नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाएगा तब गैस का फ्लेम ऑन करके ये सारे मसाले डाल दीजिए और वन फोर्थ चम्मच हींग डाल दीजिए। अब हम इसमें एक तेज पत्ता डाल देते हैं। अब हम 20 से 30 सेकेंड के लिए लो फ्लेम पर इन मसालों को अच्छे से भून लेंगे। मसालों को हमने भून लिया है। अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। तेल में हल्दी पाउडर डालेंगे तो सब्जी में कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें ये सारे कद्दू डाल देते हैं। अब हम गैस का फ्लेम हाई करके कंटिन्यू चलाते हुए कद्दू को एक मिनट के लिए पकाएंगे। साथ ही मैं इसमें दो से तीन सूखी लाल मिर्चें डाल देती हूँ। कद्दू को हाई फ्लेम पर पकाने से सब्जी बहुत ही बढ़िया बनती है। हमने एक मिनट के लिए कद्दू को कंटिन्यू चलाते हुए पका लिया है। अब हम इसमें लगभग एक छोटा चम्मच नमक डाल देंगे। साथ ही मैं यहाँ दो हरी मिर्च डाल रही हूँ। ये देखिए, जैसे हम मिर्ची के टिपोरे बनाते हैं उस तरह से काट कर मैं हमेशा kaddu ki sabzi में डालती हूँ। इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, हरी मिर्च की मात्रा आप चाहें तो कम कर सकते हो। हमने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम सब्जी को ढककर लगभग छः से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। अभी हमें सब्जी को पकाते हुए तीन मिनट हुआ है। इसे बीच में हम चला लेते हैं और फिर से इसे ढककर पकाएंगे।
सब्जी को हमने करीबन छः मिनट के लिए पका लिया है और सब्जी हमारी हल्की सी सॉफ्ट हुई है। तो अब हम इसमें बाकी के कुछ मसाले और डालेंगे। आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है। हमने हरी मिर्च का इस्तेमाल अच्छे से किया है तो मैंने आधा छोटा चम्मच ही लिया है और कश्मीरी लाल मिर्च बहुत ही कम तीखी होती है। दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटा चम्मच कसूरी मेथी डाल दी है। अब हम इन मसालों को पहले अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखिएगा। मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें लगभग तीन से चार चम्मच पानी डाल देते हैं, क्योंकि अभी हम सब्जी को काफ़ी पकाएंगे तो मसाले जल ना जाएं। और अब हम सब्जी को तब तक पकाएंगे जब तक कि कद्दू सॉफ्ट नहीं हो जाते। मीडियम टू लो फ्लेम रखिएगा। अभी हमें सब्जी को पकाते हुए लगभग छः से सात मिनट हो गया है, लेकिन अभी भी कद्दू काफ़ी हार्ड है, तो हम इसे फिर से ढक देते हैं। तो बीच-बीच में आपको चला लेना है इसे। और अभी हमें फिर से छः से सात मिनट और हो गया है और सब्जी देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है, सॉफ्ट दिख रही है। अब हम लास्ट में इसमें एक चम्मच भरकर आमचूर का पाउडर डालेंगे, वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हो, डेली में मैं गरम मसाला नहीं डालती हूँ। दो छोटे चम्मच चीनी डाल देंगे। ये सब्जी खट्टी मीठी बहुत अच्छी लगती है। चीनी की जगह आप गुड़ का इस्तेमाल भी कर सकते हो। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए और मिक्स करने के बाद हम सब्जी को केवल दो मिनट के लिए और ढककर पकाएंगे। तो मीडियम टू लो फ्लेम ही रखिएगा। सब्जी को हमने दो से तीन मिनट के लिए और पका लिया है। कद्दू को पकने में करीबन बाईस तेईस मिनट का समय लग जाता है और ये हमारी सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। ये देखिए, हम इसे चेक कर लेते हैं, सॉफ्ट हो गई है। आपको खट्टा मीठा कुछ भी कम लगे तो आप उसे एडजस्ट कर लीजिए। और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो ये लीजिए, हमारी भंडारे स्टाइल खट्टी मीठी कद्दू की सब्जी बनकर बिल्कुल तैयार है। इस सब्जी को आप पूरियों के साथ इंजॉय कर सकते हो। मैं इस सब्जी को ज़्यादातर कड़ी और मिसी रोटी के साथ बनाती हूँ, क्योंकि ये खट्टी मीठी सब्जी बहुत बढ़िया लगती है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।